प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीरें आ रही हैं और ये गुरुद्वारे में इस वक्त सेवा करते हुए दिखाई दे रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आप देखिए कि लोग बैठे हुए हैं, जमीन पर पंगत बैठी हुई है और उनको अपने हाथों से खाना परोस रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये सीधी तस्वीरें, एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। चौथे चरण का देश भर में चुनाव चल रहा है और इसी बीच ये महत्वपूर्ण तस्वीरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आ रही हैं। गुरुद्वारे में पहुंचे हुए हैं। Patna Sahib की ये तस्वीरें हैं जो Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh रोटियां भी बेली हैं। आप देखिए रोटियां बेली हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने हाथों से, और जो लोग वहां पर बैठे हुए हैं उनको अपने हाथों से ही उन्होंने खाना भी खिलाया है, खुद परोसा है अपने हाथों से। और कहा भी जाता है कि आप अगर गुरुद्वारे में जब भी जाएं तो सेवा जरूर कीजिए, और जिस तरह से एक आम आदमी सेवा करता है उसी तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहां पर Patna Sahib में रोटियां भी बेली हैं, खाना भी लोगों को खिलाया है और यहां पे अमृतपान भी किया है, लोगों से मुलाकात भी की है और पूरी एक जो नियम है उस कायदे को निभाते हुए यहां पर भगवान का आशीर्वाद भी लिया है। Patna Sahib की ये तस्वीरें Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh आपको एक्सक्लूसिवली दिखा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुद्वारे में पहुंचे हुए हैं और ये पहली बार नहीं है, कई बार देखा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुद्वारे में जाते हैं और वहां पर इसी तरह से सेवा करते हैं।
बिल्कुल, चूंकि Patna में चुनावी रैलियों को भी यहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से संबोधित किया जाएगा, लेकिन उन सबके पहले गुरुद्वारे पहुंचे प्रधानमंत्री, मत्था टेका, यहां पर खाना भी बनाया, सेवा सत्कार किया, खुद अपने हाथ से जो वहां पर लोग थे उन्हें खाना परोसा, अमृतपान किया। और जिस तरीके से एक आम श्रद्धालु, एक आम जो जनता है वो पहुंचती है गुरुद्वारे, और जिस तरीके से पूरे नियम के साथ, पूरे विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की जाती है, वही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर करते हुए देखे गए और एक आम श्रद्धालु के तौर पर यहां पर वो देखे गए। और देखिए तस्वीरें देखिए, एक एक कर जो भी वहां पर लोग बैठे हुए हैं उनको खाना परोसते हुए भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आ रहे हैं। Patna Sahib के ये तस्वीरें, पगड़ी बांधे हुए देखिए PM Modi आपको नजर आ रहे होंगे। इसके साथ ही रोटियां भी उन्होंने बेली। और आज चूंकि कई रैलियों को भी संबोधित यहां पर नीतीश कुमार के साथ करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आएंगे, लेकिन उससे पहले गुरुद्वारे पहुंचते हैं, Patna Sahib गुरुद्वारा, और वहां पर पूरे विधि विधान के साथ अमृतपान करते हैं। उसके बाद जो सेवा सत्कार का भाव है वो भी प्रधानमंत्री का देखने को मिलता है। देखिए रोटियां बेलते हुए भी आपको दिख रहे होंगे। इसके बाद जो उन्होंने अपने हाथ से खाना बनाया उसे परोसा भी जो वहां पर लोग मौजूद थे, तो ये कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री की सादगी को भी दिखाता है और एक कनेक्ट जो जनता से होना चाहिए वो भी यहां पर प्रदर्शित करता है।
और बिल्कुल जो महिला श्रद्धालु थी वहां पर ये भेंट किया गया है महिला श्रद्धालु की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। और आपको ये भी बता दें कि ये पहला मौका है जब कोई प्रधानमंत्री Patna Sahib गुरुद्वारे में पहुंचा हुआ है।